जय हिंद, जय भारत दोस्तों, मैं हूं अजीत फौजी सुंगरपुरिया। आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Om sports academy Tosham. दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक UHQ इनरोलमेंट के बारे में जो निकल कर आई है bihar regiment centre danapur cantonment से। ये भर्ती सितंबर में आयोजित की जाएगी। इस भर्ती के अंदर किस किस स्टेट की भर्ती की जाएगी, आज मैं इस वीडियो में इसके बारे में पूरी डिटेल से बताऊंगा। तो कृपया करके हमारा वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक आराम से देखें, आगे पीछे न निकालें। हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों, आपको सटीक जानकारी के लिए आपको बता दें कि ये जो भर्ती है ये 5 सितंबर से आयोजित की जाएगी, 5 सितंबर 2021 से। और ये भर्ती UHQ इनरोलमेंट है, यूनिट हेडक्वार्टर कोटा की भर्ती है और ये bihar regiment centre danapur cantonment इसको आयोजित करेगा। ये दानापुर बिहार के अंदर है दोस्तों। तो दोस्तों, आपको बता दें कि ये जो भर्ती है सोल्जर जीडी के लिए और सोल्जर ट्रेडमैन के लिए, और यहाँ पर सोल्जर ट्रेडमैन के लिए इसमें बता रखा है दोस्तों कि सोल्जर जीडी में सिर्फ जो वार्ड्स के लिए भर्ती है, वार्ड सर्विंग का मतलब ये होता है दोस्तों कि यहाँ पर जिसका भी भाई या फादर bihar regiment में ही सर्विस कर रहा है, जिनका रिलेशन bihar regiment का है, वो ही भर्ती में जाएं। यहाँ पर जो सोल्जर जनरल के लिए जो ड्यूटी जीडी के लिए भर्ती है, यहाँ पर दूसरे रेजिमेंट सेंटर के जो रिलेशन है वो ना जाएं यहाँ पर, क्योंकि ये वार्ड्स की भर्ती है, यहाँ पर उनको ही भर्ती देखने को अलाउ है। तो दोस्तों, उसके अलावा जो सोल्जर ट्रेडमैन है, और इसके अलावा ये भी बताया गया है सोल्जर जीडी के अंदर कुछ एरिए नॉमिनेटेड हैं जो कि पैरा 2 के अंदर नीचे बताए गए हैं, वो मैं आपको आगे वीडियो में बता दूंगा कि ये किस किस के लिए सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए जो भर्ती है, किस किस ज़िले के लिए, किस किस स्टेट के लिए है। उसके अलावा सोल्जर ट्रेडमैन जो है वो एनी स्टेट यानी भारत का कोई भी राज्य और कोई भी यूटी यूनियन टेरिटरीज जो केंद्र शासित प्रदेश हैं, उनमें किसी का भी जो bihar regiment से रिलेशन है, जो bihar regiment में जिसका भी भाई है, फादर है, नौकरी कर रहा है, ठीक है, वो यहाँ पर सोल्जर ट्रेडमैन की भर्ती देख सकते हैं। और यहाँ पर भर्ती का जो नया रूल है वो लागू हो चुका है। यहाँ पर army recruitment exam policy JCO जोवार 2014 ये लागू हो चुका है दोस्तों। अब इसके बारे में मैं आपको एक डिटेल में वीडियो बनाकर ज़रूर बताऊंगा ये क्या चीज़ है, क्योंकि ये 2021 के बाद आपको सुनने में आ रहा है ये, तो इसके लिए मैं स्पेशल वीडियो बनाऊंगा जल्दी ही।
तो अब बात करते हैं दोस्तों, जो सोल्जर ट्रेडमैन के लिए सैप के लिए चार वैकेंसी हैं, आर्टिसन वुड वर्क के लिए एक, टेलर के लिए एक, हाउस कीपर के लिए पाँच, ड्रेसर के लिए एक, वाशरमैन के लिए तीन और स्टेवर्ड के लिए दो। यहाँ पर ये वैकेंसियाँ पहले से ट्रेडमैन के लिए वैकेंसी पहले बता दी जाती हैं, लेकिन सोल्जर जीडी के लिए, क्लर्क के लिए ये वैकेंसी पहले बताना मुश्किल है दोस्तों। तो आगे बात करते हैं, यहाँ पर दो ट्रेड की भर्ती होगी। तीसरा ट्रेड की भर्ती है सोल्जर क्लर्क स्टोर कीपर के लिए। ये जो भर्ती है ये यहाँ पर भी ये रिलेशन के बच्चे सिर्फ bihar regiment से ही हों। bihar regiment centre danapur का जिनके पास रिलेशन है, चाहे वो भाई का है, फादर का है, वो ही यहाँ पर भर्ती देख सकते हैं सोल्जर क्लर्क के लिए। उसके अलावा एक भर्ती है सोल्जर जनरल ड्यूटी स्पोर्ट्समैन के लिए। यहाँ पर ये ओपन कैटेगरी है दोस्तों, इसमें किसी भी स्टेट्स का स्पोर्ट्समैन है वो यहाँ पर जा सकता है। जिसके पास नेशनल का, यूनिवर्सिटी लेवल का जो भी सर्टिफिकेट है वो यहाँ पर, इंटरनेशनल लेवल का कोई भी सर्टिफिकेट है यहाँ पर जा सकता है। ये दे रखा है इसमें स्पोर्ट्स तालिका में कि उसके पास क्या होना चाहिए। इसमें गेम भी बता रखे हैं दोस्तों। हॉकी जो ग्रुप गेम होते हैं जैसे hockey, football, basketball, shooting, wrestling and swimming only, इस प्रकार से इसमें archery, volleyball, athletics, swimming, handball, boxing, cross country, driving, तो शूटिंग, यहाँ पे बहुत से गेमों की भर्ती है। इसमें आप हमारे Telegram Channel से आप ये डाउनलोड कर सकते हैं PDF। तो आप हमारा Telegram Group जरूर ज्वाइन करें दोस्तों। उसके अलावा बता दें आपको, यहाँ पर जिस भाई ने भी भारत का, इंडिया का या इंटरनेशनल लेवल पर रिप्रेजेंट किया है, उनके पास कोई भी सर्टिफिकेट है जो कि दो साल के अंडर का है, तो यहाँ पर भर्ती देख सकते हैं। उसके अलावा जिन्होंने जो सीनियर जूनियर नेशनल लेवल की चैंपियनशिप की हैं, जो यूथ अफेयर्स की होती हैं होम मिनिस्ट्री के अंदर, उनके यहाँ पर सर्टिफिकेट चलेंगे। इंटर यूनिवर्सिटी स्पोर्ट्स बोर्ड का चलेगा। यहाँ पर ये all level school games federation भी चलेगा। जो स्कूल लेवल के हैं, जो ऑल इंडिया लेवल के ऊपर स्कूल लेवल को, तो जिन बच्चों ने भी वो किया है तो उनका भी सर्टिफिकेट यहाँ पर चलेगा। उसके अलावा सोल्जर ट्रेडमैन में म्यूजिशियन ओपन कैटेगरी है। यहाँ पर दो ही भर्ती, ध्यान दें दोस्तों, एक बार फिर से आपको बता देता हूँ, यहाँ पर दो ही कैटेगरी ओपन है, एक स्पोर्ट्समैन, एक म्यूजिशियन। यहाँ पर कोई भी किसी भी स्टेट का, किसी भी जाति का ये भर्ती देखने जा सकता है। जो स्पोर्ट्समैन हैं वो यहाँ पर स्पोर्ट्स की भर्ती देख सकते हैं। जो म्यूजिशियन हैं, जो कोई भी इंस्ट्रूमेंट बजाना जानते हैं, गाना जानते हैं, वो यहाँ पर जा सकते हैं।
तो इस प्रकार से दोस्तों ये म्यूजिशियन और स्पोर्ट्समैन की ओपन भर्ती है। बाकी रिलेशन, और रिलेशन भी किसका, सिर्फ bihar regiment centre danapur का ही, ठीक है, वार्ड्स ओनली भर्ती है ये। यहाँ पर दूसरे सेंटर के रिलेशन वाले बच्चे बिल्कुल ना जाएं दोस्तों। उसके अलावा बात करते हैं दोस्तों क्लास कंपोजिशन के बारे में, जो कि इसके अंदर पैरा टू के अंदर बताई गई हैं। आप देख सकते हैं इसके अंदर कि कौन-कौन से लेवल के यहाँ पर जो हैं कैंडिडेट यहाँ भाग ले सकते हैं, किस किस स्टेट किस किस राज्य के। तो सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए बिहार, उड़ीसा, झारखंड, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ यहाँ पर ये भाग ले सकते हैं। इसमें इन स्टेटों के किसी भी all caste, all classes including schedule ST और मुस्लिम, यहाँ पर ये एसटी भी और मुस्लिम भी जो इन इन स्टेट के हैं वो यहाँ पर सोल्जर जनरल ड्यूटी के रिलेशन के बच्चे जिनका बिहार रेजिमेंट सेंटर से रिलेशन है वो देख सकते हैं भर्ती। इसके अलावा जो ईस्टर्न उत्तर प्रदेश है, पूर्वी उत्तर प्रदेश, यहाँ पर छः डिस्ट्रिक्ट काउंट किए गए हैं दोस्तों। तो इनमें आपको बता दें देवरिया है, बलिया है, गाजीपुर है, चंदौली है, सोनभद्र है और एक ये मार महाराजगंज। इस प्रकार से यहाँ पर इन छह जिलों के भी कोई भी आल क्लासेज हैं सभी जाति के, उसके अलावा एसटी के और मुस्लिम भी यहाँ पर जा सकते हैं भर्ती के लिए, सोल्जर जीडी के लिए। और ऑल डिस्ट्रिक्ट वेस्ट बंगाल, राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र, यहाँ पर ये दोस्तों नोट करने वाली बात है कि सभी ज़िले कहाँ के, बंगाल के, राजस्थान के, गुजरात के और महाराष्ट्र के जो एसटी कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर जा सकते हैं भर्ती देखने, जिनके पास रिलेशन है उनके लिए सुनहरा मौका है। तो ये दोस्तों ध्यान दें यहाँ पर ज़रूर, मैं वीडियो में इसलिए बना रहा हूँ ताकि आपको पता लग सके किसके लिए क्या है। अब आप ध्यान दें इस भर्ती के शेड्यूल के बारे में आपको बता रहा हूं कि ये भर्ती कैसे शुरू होएगी। ये भर्ती 5 सितंबर 2021 से सुबह 5 बजे शुरू होगी। तो जो भी कैंडिडेट स्पोर्ट्स ट्रायल यानी स्पोर्ट्स कोटा के बंदे हैं ऑल इंडिया से ऑल कास्ट के, वो यहाँ पर जिन्होंने national, international, university, school level, all India, तो जो भी सर्टिफिकेट है यहाँ पर जा सकते हैं। उसके अलावा इसी दिन ही जो भी म्यूजिशियन के लिए लड़के आए हैं, जो ट्रायल होगी उनकी म्यूजिशियन की भी और गेम की भी यहाँ पर ट्रायल ली जाएगी। ये 5 सितंबर सुबह 5 बजे ज़रूर पहुँच जाएं दोस्तों। कौन? स्पोर्ट्स के और म्यूजिशियन के। ये ऑल इंडिया ओपन है, ओपन कास्ट है, म्यूजिशियन और स्पोर्ट्समैन।
उसके अलावा 10 सितंबर को जो screening of registration of soldier general duty के लिए जिन्होंने और सोल्जर ट्रेडमैन और क्लर्क के लिए कराया है, ओनली बिहार स्टेट। यहाँ पर मैंने आपको बताई थी ना किस किस स्टेट के लिए, तो बिहार वालों के लिए 10 तारीख को इसमें बिहार के सभी ज़िले सभी कास्ट आगे हैं और सभी ट्रेड आगे हैं। सोल्जर जनरल ड्यूटी, ट्रेडमैन और क्लर्क के लिए जो भी भर्ती देख रहा है बिहार का, वो 10 तारीख को पहुंच जाएं सुबह 5 बजे। उसके अलावा झारखंड से जो कैंडिडेट हैं, जो भी सोल्जर जीडी के लिए, ट्रेडमैन के लिए और क्लर्क के लिए भर्ती देख रहे हैं, वो 11 सितंबर को सुबह 5 बजे पहुंच जाएं, जहां पर भी रैली साइट है, जहां पर भर्ती हो रही है वहां पर। ठीक है दोस्तों। उसके अलावा 12 को उड़ीसा कैंडिडेट, जो उड़ीसा स्टेट के सभी ज़िलों के सभी कास्ट के जो भी रिलेशन के बच्चे हैं, जो क्लर्क से देख रहा है, चाहे ट्रेडमैन से और चाहे जीडी से, वो सभी बच्चे 5 बजे वो पहुंच जाएं वहां पर। उसके अलावा 13 तारीख को जो भी बच्चे हैं यहाँ पर वो जाएं, वो हैं screening of registration of soldier general duty, soldier tradesman, national level international sportsman, tradesman, sportsman all balance state except Bihar, Jharkhand और उड़ीसा। इनके अलावा 13 सितंबर को यानी उड़ीसा, झारखंड और बिहार के अलावा जो भी बच्चे हैं, चाहे वो स्पोर्ट्स के हैं और वो किसी से भी भर्ती देख रहे हैं, वो यहाँ पर पहुँच जाएं। ठीक है दोस्तों, 13 सितंबर को। 14 सितंबर को सभी का डॉक्यूमेंटेशन होगा, general duty, sportsman, soldier tradesman और सोल्जर क्लर्क, यानी सभी ट्रेड के लिए यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन 14 से 17 सितंबर तक चलेगा सभी बंदों का। और शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे यहाँ पर। शॉर्ट लिस्ट होने के बाद 18 सितंबर 2021 को डॉक्यूमेंटेशन के लिए एक दिन और दे दिया, जो भी बचे हुए कैंडिडेट हैं वो 18 को आ जाएं। सभी सभी स्टेटों के सभी ट्रेड के यहाँ पर 18 तारीख को अपने डॉक्यूमेंट चेक करा दें जीरो सात सौ और उस पर सुबह पहुँच जाएं रैली साइट के ऊपर। और फिर 19 तारीख 19 सितंबर 2021 से आपका मेडिकल एग्जामिनेशन शुरू हो जाएगा। और जो भी लड़के मेडिकल में अनफिट होंगे उनके पॉइंट बनाकर उनके एमएच रेफर किया जाएगा, जो फिट हो जाएंगे उन लड़कों के लिए। उसके बाद जिन जिन लड़के फिट हो गए मेडिकल में उन सभी को या तो 31 अक्टूबर 2021 को या 28 नवंबर 2021 को उचित डेट देखकर आपका एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाएगा। तो इस प्रकार से भर्ती कंडक्ट की जाएगी। दोस्तों आपको बता दिए भर्ती किसके लिए है, कौन-कौन ये भर्ती देख सकता है। हमारे वीडियो को ध्यान से देखें। जिस भाई के भी समझ में नहीं आता है तो वो हमें व्हाट्सअप कर सकता है, हम उसको पूरी डिटेल से समझा देंगे क्या डॉक्यूमेंट ले जाने हैं। इसके लिए हमारा एक स्पेशल वीडियो बना हुआ आप वो देख सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों आपने जो डॉक्यूमेंट लेकर जाने वो अपने तैयार करा लें और भर्ती में जाएं।
भगवान करे आपका सिलेक्शन हो जाए। ठीक है दोस्तों, हमारे चैनल को अपने यार दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, हमारे साथ जुड़े रहें अगली जानकारी के लिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, बेस्ट ऑफ लक।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें।